प्रकाश पर्व के समापन के मौके पर बिहार के मुख्यमंतुरी नितीश को पर राजगीर पहुंचिंग जिसे लेकर गुरुद्वार कमीटी द्वारा वैपक पैमाने पर त्यारी की गए यही नहीं देश के विभिन छेत्रों से आय सिक समुदाय के लोग सीम के आगमन को लेकर काफी उत्साइद दिख रहे हैं राजगीर गुरुद्वारा कमीटी के प्रवंधक हजीत सिंग का कहना है कि सीम के आगमन को लेकर व्यापक पैमाने पर तयारी की गई है उन्होंने बताया है कि तैयारी को लेकर नालंदा के डीम और एसपी ने खल का निरिक्षिन किया है। बताने कि मुख्य मंत्री नितीश कुमार ने राजगीर गुरुनानक सीतल कुंड को विश्व परटक के मांचित्र पर स्थापित करने के लिए पिछले वर्ष से पटना की तरज पर राजगीर में भी प्रकास उत्सव की शुरुवात की थी। इस बार यहां बड़े पैमाने पर लंगर की विवस्था की गई है जिसमें 50,000 से अधिक लोग प्रिशाद ग्रहन करेंगे। इसके साथी साथ गुरुद्वारा के रंग विरंगे रोषनी से सजाया गया है जो शुरुद्धालु को अपनी और आत्रशित कर रहा है। हम इस वक्त बिहार रादगरी में उपस्तिद हैं जहां गुरु का जनम दिन बहुत ही धूमधाम से मनाया जा रहा है। आप सभी को मेरी तरफ से गुरु कोविन सिंग साहिब जी के जनम दिन बहुती हार दिट शुप कामना है। कर दिन बहुत है।